नमस्कार दोस्तों, एक कटोरी दाल को धो लेंगे और धो के चढ़ा देंगे। ये है मसूर का दाल, काला मसूर। मैंने दाल को धो लिया है, अब पानी डाल रही हूँ। आधा लीटर से ज़्यादा ही पानी डाला है मैंने। थोड़ा सा नमक डालेंगे, सीटी लगा लेंगे इसमें। पहली सीटी आने के बाद इसको और पाँच मिनट पकने देंगे सीम आंच पे। एक सीटी आ गई है, अब इसको पाँच मिनट तक सीम आंच पे पकने देंगे। उसके बाद उतारेंगे और इसका गैस निकालेंगे नहीं, अपने आप इसको ठंडा होने देंगे। जब तक दाल ठंडा हो रहा है तब तक इसके तड़का का तैयारी कर लेते हैं। थोड़ा सा ज़्यादा घी पड़ा है, एक कम से कम दो बड़े चम्मच घी है। सबसे पहले लहसुन डालेंगे। लहसुन को थोड़ा सा भूनने देंगे। लहसुन को आधा मिनट मैंने भून लिया है, देखिए ये इस तरह से। अब डालेंगे इसमें प्याज, ये दो प्याज काट के लिया है, इसको भी भून लेना है अच्छा से। प्याज थोड़ा सा पक गया है, अब मिर्चा डाल रही हूँ मैं, चार पांच मिर्चा है ये, और अदरक अदरक ग्रेट करके रखा है, तो भूनेंगे अच्छा से। प्याज वगैरह भून गया है अच्छा से, देखिए इस तरह से अच्छा से भून लीजिएगा। अब इसमें डाल रहे हैं दो टमाटर, ये दो छोटे छोटे टमाटर है, आप एक बड़ा टमाटर भी ले सकते हैं। दाल उबालने में मैंने नमक कम डाला था, तो अब इसमें थोड़ा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, एक चम्मच हल्दी और ये दो छोटे चम्मच सब्जी मसाला का, और थोड़ा सा पानी।
अब इसको अच्छा से भून लेंगे, टमाटर को गला लेंगे। टमाटर अच्छा से गल गया है और मसाला भी भून गया है। अब इसको हम दाल में डालेंगे। खोल के देखते हैं दाल पक गया है कि नहीं। हमारा दाल ठंडा भी हो गया है। हाँ, ये देखिए दाल अच्छा से पक गया है, एकदम गल गया है। अब इसमें ये मसाला मिला देंगे। देखिए हमारा दाल कितना अच्छा से पक गया है। इसको थोड़ा से मिला लीजिए ताकि दाल एक रस हो जाए अच्छी तरह से। कभी कभी कोई मसूर दाल गलता नहीं है, ये मेरा बहुत ही अच्छा दाल है। ये एक सीटी लगता है फिर तो पाँच मिनट में ही गल जाता है। ये देखिए सब गल गया है, अच्छा से पक गया है। धनिया से, और ये मेरा मखाना है तला हुआ, फ्राई किया हुआ, उसके साथ मखाना डाल दिया मैंने। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा फ्रेश मलाई, जो आप दूध क्रीम दूध से निकालते हैं, तो दूध से जो निकालते हैं मलाई, वही। दाल बनके तैयार है। मैं अब टेस्ट करने जा रही हूँ। टेस्ट करके बताती हूँ कि कैसा बना है। हम्म बहुत अच्छा बना है, लाजवाब बना है दाल। आप भी ट्राई कीजिएगा, बनाइएगा और बताइएगा कैसा बना आपका।